अक्सर अपनी स्पीड और अपने लुक को लेकर सुर्खियों में रहती वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन इस बार अलग वजह से चर्चा में है और वंदे भारत ट्रेन से जुड़ी दो बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। सबसे पहली खबर है कि वंदे भारत ट्रेन एक बार फिर से हादसे का शिकार हो गई है। दरअसल वाराणसी से दिल्ली आ रही वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की चपेट में आने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है। यह हादसा उत्तर प्रदेश के Tundla के पास जलेसर और पोरा के बीच हुआ है। जानकारी के अनुसार वाराणसी से चलकर वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली आ रही थी। वहीं Tundla से आगे जैसलमेर और पारा स्टेशन के बीच लाइन पार कर रहा युवक ट्रेन की चपेट में आ गया। ट्रेन की रफ्तार तेज थी और ट्रैक पार कर रहे युवक को टक्कर मार दी, जिससे युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। तो वहीं वंदे भारत से जुड़ी दूसरी खबर बिहार से सामने आई है। दरअसल 27 जून को बिहार में पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन शुरू हुई और वंदे भारत ट्रेन में चढ़ने और सेल्फी लेने के चक्कर में एक शख्स कुर्ता पहनकर ट्रेन में चढ़ गया। इस बीच वंदे भारत ट्रेन चल पड़ी और ट्रेन के दरवाजे बंद हो गए, जिसके बाद करीब 50 किलोमीटर दूर तक इस व्यक्ति को दूसरे स्टेशन उतरना पड़ा। आपको बता दें कि पीएम नरेंद्र मोदी ने 27 जून को भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से एक साथ नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था और इन्हीं पांच में से एक वंदे भारत रांची से पटना के लिए पीएम मोदी ने भोपाल से वर्चुअल माध्यम से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था।